जय माता दी। SARASWATI MATHS में आपका स्वागत है। आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ army gd टेस्ट लेके आया हूँ, जिसमें 15 क्वेश्चन MATH के होंगे। तो देखते हैं आपके कितने मार्क्स आते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहूँगा। अगर आप मेरे से लाइव पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में SARASWATI MATHS WhatsApp number पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इसके लिए मैंने एक छोटी सी फ़ीस रखी हुई है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलो आइए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा ये रहा। तो पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि कैलकुलेट द कंपाउंड इंटरेस्ट, मतलब हमें चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। फॉर रुपीस किसका, 5200 का। तो ये 5200 के आ गया, ये हमारा आ गया प्रिंसिपल, मतलब मूलधन आ गया। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? और दो साल के लिए निकालना, और साल का कितना रेट लग रही है दोस्तों, 6% लग रही है। तो सामने लग रहा है दोस्तों रेट और टाइम दोनों दिए हुए हैं, तो ये टाइप वन का क्वेश्चन बन गया। वैसे मैंने इसके ऊपर पहले से दो वीडियो बनाई हुई है, आप प्लेलिस्ट में जाइए, आपको army gd में जाइए, आपको वहाँ पर, अ, दो वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो अब देखो कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन करते कैसे हैं। तो पहले तो जानकारी लिख लीजिए, जो जानकारी आपको दी है। देखो प्रिंसिपल, तो मूलधन, तो मूलधन कितना दिया आपके पास प्रिंसिपल 5200 मैं लिख देता हूँ शॉर्ट में। रेट मतलब दर, टाइम, दर कितने दी हुई कि साल का 6% लगेगा, और टाइम कितना दिया दो वर्ष, और दो वर्ष के लिए ही लगाएंगे हम। तो चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, कंपाउंड इंटरेस्ट कितना होगा। और तो कभी भी कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन आएगा तो मैंने कैसे बोला हुआ है कि कुछ पैसा होगा, मतलब कुछ प्रिंसिपल है आपके पास, उस पर क्या लग रहा होगा 6% लग रहा होगा, तो कुछ पैसा बन जा रहा होगा, फिर उस पर 6% लग रहा होगा, मतलब एक पैटर्न फॉलो हो रहा हो रहा होगा, तो कुछ पैसा बन जा रहा होगा, और लास्ट में क्या निकल के आ रहा होगा अमाउंट। और जैसे ही मैं अमाउंट को प्रिंसिपल से माइनस करूंगा तो क्या निकल के आएगा दोस्तों, कंपाउंड इंटरेस्ट निकल के आएगा, चक्रवृद्धि ब्याज निकल के आएगा। तो अब आपने सोचना कैसे, करना कैसे है। तो सामने दिख रहा है कि टाइप वन का क्वेश्चन है। तो अब मुझे पता है कि कोई पैसा होगा, हर क्वेश्चन में ऐसे ही सोचना होता है कि कोई पैसा होगा 100% होगा तो वो कितना बन जाएगा 106। हमेशा कभी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपको क्रैक करना है तो पहले अपने तरीके से सोचना ही पड़ेगा। अब दूसरे साल भी पैसा कितना हो जाएगा अपने आप में 100% हो जाएगा, तो कितना बन जाएगा 106% बन जाएगा। तो अब आप क्या कीजिए, इसकी फ्रैक्शन बना लीजिए। देखो इसको काटा 2 से काटा 50, 2 से काटा कितना है 53, इसको भी काटा 50 से कितना आ गया 53। जब आपको पता लग जाएगा ना तो इतना सारा लिखने की जरूरत नहीं होती है दोस्तों, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। देखो पहले साल 50 था तो कितना बन गया 53, दूसरे साल कितना 50 था कितना बन गया दोस्तों 53। मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया 2500, इसको मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया दोस्तों थ्री थ्री जा नाइन, तो कितना आ गया 2809 आ गया। तो मतलब क्या, इसको एक सूत्र में बांध दिया आपने, जैसे एक सूत्र में बांधा तो ये आपके मुताबिक क्या आ गया दोस्तों प्रिंसिपल, ये आपके मुताबिक क्या आ गया दोस्तों अमाउंट, इन दोनों को माइनस करूंगा कितना है 309, तो ये आपके मुताबिक क्या आ गया कंपाउंड इंटरेस्ट आ गया। समझ आया कि नहीं आया? परंतु पेपर आपके मुताबिक नहीं होगा, पेपर कैसे क्रैक होगा? पेपर क्रैक होगा जब आप अपने तरीके से सोच लोगे, फिर एग्जामर ने जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू दी उसके साथ कंपैरिजन करोगे। अब मेरे मुताबिक प्रिंसिपल तो 2500 है, परंतु एग्जामर के मुताबिक जो प्रिंसिपल है, मूलधन है, वो 5200 है। तो अब आपको क्या कर देना है, कंपैरिजन कर देना है। हर क्वेश्चन में ऐसे ही करना है। मतलब आपका प्रिंसिपल कितना है दोस्तों, आपका प्रिंसिपल है 2500, तो आप लिखो मेरा भाई 2500, एग्जामर का भाई 5200, तो कंपैरिजन हो गया। हमेशा एक की वैल्यू निकालो, भाई मेरा तो एक है, एग्जामर का कितना हो जाएगा दोस्तों पच्चीस सौ बटा मतलब बूंजा सौ बटा कितना आ गया पच्चीस सौ, जीरो से जीरो काटा, तो भाई मेरा तो एक है, एग्जामर का कितना आ गया बूंजा बटा पच्चीस। मतलब इसका कहने का मतलब है कि मेरी जो एक वैल्यू आ रही एग्जामर की फिफ्टी टू अपॉन ट्वेंटी फाइव आएगी। अब एग्जाम में क्या पूछा है दोस्तों, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, कंपाउंड इंटरेस्ट पूछा है, तो आप इसको किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, तो भाई मेरा कंपाउंड इंटरेस्ट कितना दोस्तों 309 है, तो मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा, 309 से मल्टीप्लाई कर दूंगा। भाई मेरा तो 309 होगा, एग्जामर का कितना होगा दोस्तों बूंजा बटा पच्चीस कितना आ गया 309 आ गया। अब इसको मल्टीप्लाई किए करो दोस्तों, मैं अपने तरीके से कर लेता हूँ तो आप अपने तरीके से कर लेना। 15 आ गया और 2 से किए तो कितना आ गया अठारह छः, तो ये हमारे पास आ गया आठ छः दस सिक्स वन आ गया, अपॉन कितना आ गया दोस्तों 25 आ गया। अब 25 से काटा कितना आया दोस्तों, 25 के कितना होता है दोस्तों 150, कितना आया दस, पच्चीस चौके कितना होता है 100, तो 100 आ गया तो कितने गए 6 और 25 दूनी कितने होते हैं 50, बचे कितने 18 पॉइंट, तो 642 पॉइंट समथिंग आ रहा। तो ऑप्शन में मुझे एक ही दिख रहा दोस्तों, option B is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आप इस, इस तरीके से आप क्रैक कर सकते हैं। इतना सारा लिखना नहीं होता है, ये थोड़ा आधा दिमाग में ही हो जाता है, बस आपको कंपेरिजन करना, आपको डायरेक्ट आपको क्वेश्चन करना है तो वही आपको सीखना है। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the average age of the twelve boy is ten year and the average age of the eleven boys is nine year, what will be the age of the twelve boys. मतलब क्या है कि 12 लड़कों की जो औसत आयु है वो 10 वर्ष है और तो 11 लड़कों की जो औसत आयु है वो 9 वर्ष है, तो बारहवीं जो बारहवां जो लड़का है उसकी आयु क्या है। तो एवरेज का क्वेश्चन है, तो मैंने क्या बोला कि एवरेज का क्वेश्चन कभी भी आ जाए तो आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि टोटल नंबर जितने भी हमारी कुल संख्याएं होती है, टोटल नंबर मतलब क्या, कुल संख्या, जितनी भी कुल संख्या होती है वो गुणा हो जाए किसके साथ, एवरेज के साथ। एवरेज मतलब औसत, औसत के साथ गुणा हो जाए तो हमेशा क्या निकल के आता दोस्तों, सम निकल के आता, मतलब क्या निकल के आता, जमा निकल के आता। एग्री करते हैं। और औसत क्या होती है दोस्तों, सेंटर वाली वैल्यू। अब देखो, अब जो जो जानकारी दी वो वो जानकारी आप लिखिए। अब बोला कि 12 लड़के, तो मैं लिख देता हूँ 12 लड़के, 12 बॉयज आ गए, तो 12 बॉयज संख्या कितनी होगी दोस्तों 12। बोला इनकी जो औसत है वो 10 है, तो मैं लिख देता हूँ 10, तो इनका जमा भी निकाल सकता हूँ कि 120 होगा उनकी जो आयु का, अगर मैं सम कर दूं सभी का तो 120 होगा। एग्री करते हो कि नहीं करते?
आगे क्वेश्चन बोल रहा है इलेवन बॉय, अगर मैं ग्यारह बॉयज लेता हूं तो कुल संख्या कितनी आ जाएगी ग्यारह, उनका जो औसत है वो कितना नौ है, तो इनका जो सम आ जाएगा वो कितना आ जाएगा दोस्तों निन्यानवे आ जाएगा। अब सामने आंसर दिख रहा है दोस्तों, ये जो सम आ रहा है दोस्तों ये बारह लड़कों का सम आ रहा है, एग्री करते हो, और ये जो सम आ रहा है वो कितने लड़कों का आ रहा है दोस्तों ग्यारह लड़कों, पहले ग्यारह लड़कों का सम आ रहा है। अगर मैं एक सौ बीस से अगर निन्यानवे माइनस कर दूं तो इक्कीस एक्स्ट्रा आ रहा है, तो इक्कीस वर्ष जो उम्र होगी वो किस किस लड़के की होगी, नेचुरल वो किसके लड़के होगी, बारहवें लड़के की क्या होगी दोस्तों उम्र होगी। तो समझ आया कि नहीं आया, तो हमारा आंसर आ गया दोस्तों इक्कीस आ गया। तो एवरेज के क्वेश्चन बड़े ही आसानी से आप क्रैक कर सकते हैं। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the LCM of the 64, 96, 112 और कितना है दोस्तों बहत्तर। तो एलसीएम क्या होता है दोस्तों, यहाँ लिखा नहीं हिंदी में, तो इसको बोलते हैं ल सब, लघुत्तम, है ना, समझते हो, ल सब है ना, लघुत्तम। ठीक है, तो लघुत्तम कैसे निकालते हैं, तो आपको ये तो बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, क्योंकि army gd का है दोस्तों तो बड़े ही आसान आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सिर्फ आपको अपने बेस क्लियर करना है। तो ये आ गया। अब देखो टू से काटा कितना आया दोस्तों थर्टी टू, आराम से करो, कोई टेंशन नहीं, कोई शॉर्ट ट्रिक ऐसा है कुछ ऐसा दिमाग में मत रखो, बस अपने बेसिक क्लियर करो, आप बड़े आसानी से पेपर क्रैक कर सकते हो। कितना आ गया दोस्तों छत्तीस आ गया। अब ये दो से काटा कितना आया तो सोलह, कितना आ गया चौबीस, ये कितना आ गया अट्ठाईस, ये कितना आ गया अठारह। अब इसको दो से काटा कितना है आठ, मैं आराम से काट रहा हूँ, कोई ऐसी कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से करोगे पेपर आराम से आपका क्रैक हो जाएगा। अब इसको फिर से दो से काटा कितना है चार छः सात, कितना आ गया नौ आ गया। अब फिर से दो से जाएगा, ये दो से जाएगा तो ये कितना है तीन सात, कितना है नौ, ये फिर से किससे जाएगा दो से एक, ये कितना आएगा तीन सात नौ। अब मुझे पता है नौ जाने के लिए तो दो तीन लगेंगे, एक सात लगे, इनको मल्टीप्लाई कर दो। देखो अब मल्टीप्लाई करता हूँ मैं, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू टू जा कितना होता है दोस्तों सिक्सटी फोर, मल्टीप्लाई थ्री थ्री जा कितना होता है नाइन, मल्टीप्लाई बाई कितना सेवन, बस इसको मल्टीप्लाई करो आपका लघुत्तम आ गया, लीस्ट कॉमन मल्टीपल आपका आ जाएगा। तो इसको मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई नाइन सेवन या सिक्सटी थ्री, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, मैं अपने तरीके से कर लेता हूँ, आप अपने तरीके से कर लेना। अठारह एक छत्तीस कितना है सैंतीस, चार तीन बारह एक चौबीस कितना आ गया दोस्तों पच्चीस आ गया, कितना आ गया दो तेरह एक दस एक कितना आ गया चार, तो ये आ गया दोस्तों चार हज़ार बत्तीस के आ गया दोस्तों, एलसीएम आ गया, ल सब आ गया, मतलब option B is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको इतने आसानी से आपको क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if an article purchase for rupees forty is sold for the rupees sixty, what is the percent of the profit and loss. मतलब क्या है, किसी चीज को खरीदा गया चालीस रुपए में खरीदा गया, तो खरीदना क्या होता है दोस्तों क्रय मूल्य, खरीदना क्या होता है दोस्तों क्रय मूल्य। तो खरीदा मतलब कॉस्ट प्राइस, कितने का खरीदा कॉस्ट प्राइस, इसको इंग्लिश में बोलता है चालीस रुपए में खरीदा। फिर बोला कि उसे बेच दिया, तो उसे बेच दिया तो बेचना क्या होता है विक्रय मूल्य, मतलब सेलिंग प्राइस, कितने का बेच दिया साठ रुपए में बेच दिया। तो हमसे पूछ रहा है कि उसे लाभ हुआ कि हानि हुई, पर परसेंट में बताना। पहले तो निकाल लेते हैं कि लाभ हुआ कि हानि हुई। अगर मैं चालीस रुपए में खरीद रहा हूँ, साठ रुपए में बेच रहा हूँ, तो सामने दिख रहा है कि मुझे बीस रुपए का क्या हुआ दोस्तों लाभ हुआ। अगर ये बीस रुपए का जो लाभ हुआ वो किस में पूछ रहा है दोस्तों परसेंटेज में पूछ रहा है। तो जब भी किसी की परसेंटेज निकाली जाती है उसे कहाँ लिखा जाता है दोस्तों ऊपर।
ये जो लाभ हुआ ये कौन डिसाइड करता है, ये कॉस्ट प्राइस डिसाइड करता है। तो कॉस्ट प्राइस कहाँ आ गया, नीचे, और कभी भी परसेंटेज निकाली जाती है तो मल्टीप्लाई बाय क्या है दोस्तों हंड्रेड, जीरो से जीरो काटा, दो से काटा दो, दो से काटा कितना है पचास परसेंट, तो कितना लाभ हुआ दोस्तों पचास परसेंट लाभ हुआ। तो option A is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि if 55% of the student in a school are boys, मतलब कोई स्कूल है उसमें 55% क्या दोस्तों बॉयज है, and number of the girls is, uh, 675, मतलब 675 क्या दोस्तों, uh, मतलब लड़कियां हैं। How many boys are, uh, are there, तो कितने लड़के होंगे, तो लड़के पूछ रहा है। तो देखो आपको क्वेश्चन क्या करना है, पहले अपने तरीके से सोचना, तो अपने तरीके से सोचो। देखो अपने तरीके से सो, सो, सोचो, आपके मुताबिक जो कुल स्टूडेंट होंगे, जो टोटल होंगे, वो अपने आप में कितने होंगे दोस्तों सौ परसेंट होंगे, तो आप लिख दो भाई सौ परसेंट होंगे। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब देखो अब बोला कि जो बॉयज है, तो मैं लिख देता हूँ जो लड़के हैं, जो बॉयज है वो 55% है, तो मैं लिख देता हूँ 55% है। तो नेचुरल है जो गर्ल्स होंगी, जो गर्ल्स कितनी हो जाएंगी, तो मेरे मुताबिक वो हो जाएंगी दोस्तों 45%, है ना। एग्री करते हो? एग्जामर ने कह दिए दोस्तों एक न्यूमेरिकल वैल्यू दी है, जो न्यूमेरिकल वैल्यू दी है कि जो लड़कियां हैं वो 675, भाई मेरे मुताबिक तो 45% है, तो बस हो गया कंपैरिजन। भाई आपका तो 45% है, एग्जामर का 675 है ना। कोई भी जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू दी होगी उसके साथ आपने कंपैरिजन कर देना है। तो बस आप लिखो, आराम से लिखो कि भाई मेरा तो 45 है, एग्जामर का कितना दोस्तों 675, हमेशा एक की वैल्यू निकालो। भाई मेरा तो एक है, एग्जामर का कितना 675 बटा कितना आ गया 45, पाँच से काटा कितना है 9, पाँच से काटा फाइव वन फाइव, वन फाइव थ्री या फिफ्टीन टू फाइव, और नाइन से काटा कितना है दोस्तों 15। तो भाई मेरा एक एग्जामर का कितना आ गया दोस्तों 15। मेरे से पूछ रहा बॉयज़ कितने हैं, अगर मेरे से पूछा था कि कुल कितने हैं तो मैं 100 से मल्टीप्लाई कर देता तो ये हो जाता 1500, परंतु मेरे से क्या पूछा लड़के पूछे, लड़के कितने हैं दोस्तों 55 है, तो मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा 55 से मल्टीप्लाई कर दूंगा। पंद्रह पंजे कितने होते हैं पचहत्तर, सात पंजे पंजे पचहत्तर, पचहत्तर में सात डाल दे कितने होते हैं दोस्तों 82, तो कितना आ गया दोस्तों 825 आ गया। तो एग्जामर के मुताबिक जो लड़के हैं वो 825 है, मतलब option B is the right answer. समझ आया कि नहीं है? हाँ, इस क्वेश्चन को आप फ्रैक्शन से भी कर सकते हो दोस्तों। कैसे, देखो 50, यहाँ भी अपने तरीके से सोच सकते हो। देखो अब एक क्वेश्चन को करने के बड़े तरीकों से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, सिर्फ आपको अपने बेसिक क्लियर करने कैसे उन क्वेश्चनों को करना है वो, वो समझना। देखो 55% दिया तो मैं 55% से ही सोचने स्टार्ट करता हूँ। तो 55% दिए क्या दिए दोस्तों बॉयज दिए हुए हैं, तो मैंने इसकी क्या बना ली दोस्तों फ्रैक्शन बना ली। तो पचपन बटा कितना आ गया 100, पाँच से काटा कितना आया दोस्तों 11 बटा कितना आ गया दोस्तों 20। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? तो मैं यहाँ मैंने परसेंटेज के चैप्टर में बताया हुआ है आपको, जब भी किसी की परसेंटेज बना जाती है उसकी वैल्यू कहाँ आ जाती है दोस्तों ऊपर। तो मतलब मेरे मुताबिक जो बॉयज़ आ गए वो कितने आ गए दोस्तों 11, तो नीचे क्या आता है हमेशा टोटल, तो मेरे मुताबिक जो टोटल है वो कितना है दोस्तों 20। तो मेरे मुताबिक जो गर्ल्स होंगी वो कितनी होंगी दोस्तों, वो कितनी होंगी दोस्तों 9 होंगी। तो 20 11 9, तो भाई यहाँ पर मेरे मुताबिक गर्ल्स कितनी आ गई 9, तो आप 9 के साथ कंपैरिजन करो, भाई मेरी तो 9 है, एग्जामर के कितने दोस्तों 675 है, बस कंपैरिजन हो गया। हमेशा एक की वैल्यू निकालो, भाई मेरा तो एक है, एग्जामर का कितना आ गया 675 बटा कितना आ गया 9 आ गया, 9 से काटा कितना आया दोस्तों नाइन थ्री जा सॉरी नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री कितना है फोर, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो भाई मेरा तो एक एग्जामर का कितना आ गया पचहत्तर आ गया। मेरे मुताबिक लड़के कितने दोस्तों ग्यारह, तो मैं ग्यारह से मल्टीप्लाई करता तो भाई मेरा तो ग्यारह, एग्जामर का कितना पचहत्तर बटा ग्यारह, ग्यारह पंजे कितना तो पचवंजा, पाँच सतहत्तर कितना आ गया बासी आ गया। तो एग्जामर के मुताबिक कितना आ गया आठ सौ पच्चीस आ गया, मतलब option B is the right answer. आपने यहाँ पर मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि आप जैसे मर्जी सोचो, आप जैसे मर्जी सोचो, बस आपको पहले अपने तरीके से ही सोचना है, फिर आपको कंपैरिजन करवाना है। बस ये जिस दिन आप ये सीख गए तो आप कोई भी MATH का क्वेश्चन बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है formula of the perimeter of the square if the one of the side is a. तो नेचुरल स्क्वायर क्या होता है, वर्ग क्या होता है दोस्तों, तो वर्ग होता है जिसकी सारी भुजाएं मतलब सारी जो साइड्स होती हैं भुजाएं होती हैं वो बराबर होती है। तो यहाँ पर दिया हो ए ए दिया हो। हमसे क्या पूछ रहा है दोस्तों परिधि, परिधि मतलब पैरामीटर। तो पैरामीटर क्या होता है दोस्तों, ये बाहर वाला पैरामीटर होता है, तो ये बाहर वाला होता है तो बस प्लस कर लो, तो four A plus A plus A plus A, तो कितना आ गया दोस्तों फोर ए हो जाएंगे। तो मतलब क्या आ गया दोस्तों पैरामीटर निकालना फोर ए, तो option C is the right answer. समझ आया कि नहीं है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सामने सामने दिख रहा है कि आपका प्रोपोर्शनल का क्वेश्चन है। थ्री रेशियो कितना दोस्तों सेवन is equal to दिया हुआ है दोस्तों, तो प्रोपोर्शनल का क्वेश्चन है, तो इसको सॉल्व करना तो मैंने बताया हुआ आपको, पहला और लास्ट वाले को क्या कर लो मल्टीप्लाई, थ्री मल्टीप्लाई में कितना आ गया एक्स, और दूसरे और तीसरे वाले को क्या कर लो मल्टीप्लाई, सेवन मल्टीप्लाई कितना आ गया थर्टी नाइन, तो एक्स किसके बराबर आ गया दोस्तों seven multiply by thirty nine upon कितना आ गया दोस्तों थ्री आ गया, थ्री नीचे आ गया, थ्री से काटा कितना आया थर्टीन, और थर्टीन सेवन जो कितना होता है दोस्तों नाइन्टी वन होता है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई नाइन्टी वन आ गई। तो मतलब option D is the right answer. समझ आया कि नहीं आया। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि find the value of the x and y, x और वाई की वैल्यू निकालो। तो हमसे ये दी हो, तो ये तो बड़ा आ गया हमारे क्वेश्चन, लीनियर इक्वेशन के क्वेश्चन आ गया। तो कितना आ गया दोस्तों ट्वेंटी फोर आ गया। तो ये कितना आ गया दोस्तों ये y plus three x is equal to कितना दोस्तों सेवन। ये क्वेश्चन कभी भी आपके सामने आ जाए ना तो आपने घबराना नहीं है दोस्तों। तो पहले बस आपको कंपैरिजन, यहाँ पर टू है ना तो इसको टू ही रखो, तो यहाँ वाई तो ये इसको टू बनाने, यहाँ कुछ नहीं तो क्या होता है दोस्तों वन, तो इसको मैं किससे मल्टीप्लाई करवाऊँ कि ये बराबर हो जाए, इसको मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, है ना, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिए कितना आ गया दोस्तों टू वाई, तो टू इससे भी मल्टीप्लाई हो गया तो टू थ्री six x is equal to two seven कितना दोस्तों फोर्टीन। ये आपने टेंथ में किए होंगे तो दोस्तों, ये टेंथ में ये क्वेश्चन है, वहाँ पर हम जब एक्स और वाई के हम वैल्यू निकालते थे। तो आपने क्या करना, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो पहले जो वाई वाई है या एक्स होंगे पहले उनको क्या कर लेना आपने बराबर कर लेना, कुछ कुछ ना कुछ आपको मल्टीप्लाई करके, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको वन से मल्टीप्लाई कर दिया ना, तो टू टू वो बराबर हो गए। तो यहाँ मैं थोड़ा साफ सुथरा लिख देता हूँ कि टू वाई माइनस कितना फोर एक्स is equal to कितना आ गया ट्वेंटी फोर, और two y plus sixty four is equal to कितना हो गया दोस्तों फोर्टीन हो गया ना। अब देखो ये दोनों बराबर हो गए, दोनों क्या दोस्तों प्लस में है, तो इनको माइनस करना तो आपको साइन किसका लाना है दोस्तों माइनस का। अगर यहाँ इन इन दोनों में से अगर कोई भी एक माइनस का होता तो नहीं लिखना है, तो डायरेक्ट ही काट देना है। अगर ये दोनों प्लस में होंगे तो दोनों को क्या लाना पड़ेगा, या दोनों माइनस में होंगे तो यहाँ पर माइनस लगाना पड़ेगा आपको।
यहाँ माइनस लगाया तो यहाँ भी माइनस लगाना पड़ेगा, यहाँ भी माइनस लगाना पड़ेगा। बस माइनस प्लस, देखो माइनस प्लस माइनस और माइनस प्लस क्या होता है, माइनस तो कट गया देखो, क्लियर। देखो माइनस प्लस क्या होता है दोस्तों, माइनस तो माइनस के सिक्स एक्स बन गया ना, माइनस के सिक्स एक्स बन गए। और माइनस माइनस क्या होता है दोस्तों, प्लस होता है, तो प्लस माइनस माइनस, देखो देखो माइनस प्लस माइनस और माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो प्लस हो गए, तो प्लस हो गए तो कितना बन गया दोस्तों टेन एक्स बन गया। और यहाँ माइनस प्लस माइनस तो माइनस के बन गए सिक्स एक्स, तो यहाँ पर क्या आएगा बड़ा क्या दोस्तों सिक्स एक्स, इसके आगे अब माइनस बन गया तो माइनस के टेन आ गया, ठीक है। अब देखो माइनस प्लस क्या होता है माइनस और यहाँ कुछ और माइनस और माइनस प्लस क्या होता है माइनस, तो माइनस हो जाएंगे दोस्तों, तो ये माइनस हो गए तो कितना आ गया जीरो, दस ही आ गया, और बड़ा क्या चौबीस, चौबीस के आगे क्या दोस्तों प्लस है, तो ये आ गया हमारे पास दस आ गया ना। अब देखो अब x की वैल्यू निकालनी तो x कितना आ जाएगा टेन इसको अपॉन टेन नीचे चलेगा, माइनस उस तरफ चलेगा, टेन से टेन काटा, तो x की वैल्यू क्या आ गई दोस्तों माइनस वन आ गई। तो मुझे ऑप्शन में एक ही दिख रहा है कि देखो x, देखो x ratio y बोला हुआ ना, ये पूछा हुआ, तो x की वैल्यू क्या माइनस वन, तो माइनस वन तो आ गई, तो ऑप्शन में तो मुझे एक ही दिख रहा है दोस्तों, option A is the right answer. नहीं तो आप y की वैल्यू भी निकाल सकते हैं यहाँ पर पुट करते हुए। देखो two y minus four x जो पहली क्वेश्चन उठाओ, पर यहाँ पर x की वैल्यू पुट कर दो, देखो टेन ही आ जाएगा, देखो माइनस फोर माइनस के क्या आ गया दोस्तों वन आ गया, x की जगह क्या आ गया माइनस वन आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। अब टू वाई इक्वल टू कितना माइनस माइनस क्या होता है दोस्तों प्लस, और कितना आ गया फोर इक्वल टू कितना आ गया ट्वेंटी फोर, और टू वाई फोर उस तरफ चला गया तो ट्वेंटी फोर से फोर गया कितना बचता है दोस्तों ट्वेंटी, तो कितना आ गया ट्वेंटी, तो y is equal to twenty upon two is equal to कितना आ गया टेन, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई टेन। अब देखो ये कोई टेंथ का बोर्ड नहीं है, ये कोई प्लस टू का बोर्ड नहीं है कि आपने पूरा सॉल्व करना है। अगर आपका एक्स की वैल्यू निकाल लिया और आपको दिख रहा है कि option A is the right answer, तो आप वाई क्यों निकालें, क्योंकि एक्स की वैल्यू माइनस वन है और कहीं भी ऑप्शन में माइनस वन नहीं है, तो एक ही ऑप्शन है दोस्तों माइनस वन, तो आप जल्दी से ऑप्शन ए लगाइए और आगे बढ़ जाइए। दोस्तों ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, जितना आप स्मार्ट वर्क करोगे उतना, उतना ही आप क्या कर लोगे दोस्तों, जल्दी एग्जाम क्रैक कर लोगे। ये कोई टेंथ का बोर्ड नहीं है कि पूरा आपको पैटर्न लिखना है, कि ये वर्कशीट नहीं जाएगी, वहां पर सिर्फ ऑब्जेक्टिव पेपर होता है दोस्तों, आपको गोला ही लगाना है, तो आप दस सेकंड में लगाइए, बीस सेकंड में लगाइए, वो आपकी स्पीड के ऊपर डिपेंड है, थोड़ा स्मार्ट वर्क आपको करना पड़ेगा। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a 140 metre long train passes a pole in 12 second, what is the speed of the train. हमसे स्पीड ऑफ the train पूछ रहा है, तो सामने दिख रहा है कि टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, और टाइम एंड डिस्टेंस का कभी भी क्वेश्चन आ जाए तो आपको क्या याद रखना, आपको तो याद रखना है कि टाइम इंटू कभी भी स्पीड के साथ मिल जाए तो हमेशा क्या निकल के आता है दोस्तों, डिस्टेंस निकल के आता। अगर हिंदी में बात की जाए कि समय कभी भी किसके साथ दोस्तों, चाल के साथ मिलता है, तो हमेशा क्या निकल के आती है दोस्तों, दूरी निकल के आती है। अब देखो आपके पास जो पोल को क्रॉस कर रही है ट्रेन, तो यहाँ पर जो दूरी आएगी वो ट्रेन की लेंथ आ जाएगी, तो ट्रेन की लेंथ कितनी दोस्तों 140 मीटर है। तो समय कितना दोस्तों, समय हमें दिया बारह सेकंड, तो बारह सेकंड आ गए। तो ये चाल हमें पूछ रहा है, तो चाल जब मैं इन इनकी वैल्यू यही वैल्यू पुट कर दूंगा तो मेरी जो चाल आएगी वो किस में आएगी दोस्तों, मीटर पर सेकंड में आ जाएगी। परंतु मेरे से क्या पूछी किलोमीटर पर आवर, परंतु मैंने सीखा हुआ किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड जाते हैं, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड जाते हैं तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, पाँच बटा अठारह। और मीटर पर सेकंड से किलोमीटर जाना है तो अठारह बटा पाँच करना है, तो ये तो मैं कर सकता हूँ, तो मैं डायरेक्ट ही क्या कर देता हूँ दोस्तों, वैल्यू पुट कर देता हूँ। तो समेत दियो दोस्तों बारह, मैंने लिख दिया बारह, तो चाल मेरी आ गई, दूरी कितनी दोस्तों एक सौ, क्योंकि बरादरी इनकी सेम बन गई ना, मीटर पर सेकंड है ना, तो मेरी जो चाल आएगी वो मीटर पर सेकंड में आ जाएगी। तो मेरी जो चाल आ गई वो कितनी आ गई दोस्तों, एक सौ चालीस बटा कितना आ गया बारह, दो से काटा छः, दो से काटा कितना सत्तर, दो से काटा तीन, दो से काटा कितना दोस्तों पैंतीस, तो मेरा आ गया दोस्तों पैंतीस बटा तीन क्या आई मीटर पर सेकंड आई। तो परंतु मुझे किलोमीटर पर आवर जाना है, तो किलोमीटर पर आवर जाना है तो मुझे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, अठारह बटा कितना दोस्तों पाँच, पाँच से काटा कितना आया दोस्तों सात, और तीन से काटा कितना आया दोस्तों छः, और सेवन सिक्स कितना होता है फोर्टी टू होता है। Forty two kilometre per hour क्या दोस्तों ट्रेन की स्पीड है। तो option B is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि the sum of the reciprocal. अब रेसिप्रोकल क्या होता है, यहाँ पर लिखा दो संख्याओं का प्रतिफल, प्रतिफल लिखा हुआ है। वैसे रेसिप्रोकल को मतलब मैं समझाना चाहूँ उल्टा, मतलब जैसे मैं लिखता हूँ एक्स, इसका रेसिप्रोकल बोलूंगा तो इसको वन अपॉन एक्स लिख सकता हूँ। अगर मैं बोलूंगा बारह, बारह का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा दोस्तों वन बाई क्या हो जाएगा दोस्तों सिक्स हो जाएगा। समझ आया कि नहीं आया? नहीं सॉरी वन बाई कितना हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, उल्टा मतलब, ठीक है। अगर मैं बोलता हूँ माइनस के सेवन तो इसको हो गया वन अपॉन माइनस के सेवन, ठीक है, क्लियर हो गया, या माइनस के वन अपॉन सेवन, मतलब सेवन कहाँ चला गया दोस्तों, नीचे चला गया। समझ आया कि नहीं आया? तो ये होता है दोस्तों रेसिप्रोकल का मतलब, मतलब उल्टा। हिंदी में इसको प्रतिफल तो नहीं बोलते, कुछ और बोलते हैं, तो मैं बाद में बता दूंगा। तो रेसिप्रोकल मैंने समझा दिया आपको वैसे कि उल्टा। अब देखो the sum of the reciprocal of the two number, दो नंबरों का जो रेसिप्रोकल है उनको अगर मैं सम करता हूं तो वो सात बटा कितना दोस्तों चौबीस है ना, क्लियर हो गया योग। अगर एक नंबर कितना दोस्तों छः है तो अदर नंबर कितना होगा, तो सम बोलो तो आप लिखो तो एक नंबर का रेसिप्रोकल है तो कितना होगा एक बटा छः हो जाएगा, है ना। इसको सम किए दूसरा, अब दूसरा मुझे नहीं पता इसको क्या मान लेता है एक्स, जैसे ही मैं इन दोनों को प्लस करता हूँ तो मेरा जो रिजल्ट है वो कितना आता है दोस्तों सात बटा कितना आ जाता है दोस्तों चौबीस आ जाता है। बस ये जानकारी हमें दी है, बस आप इसको सॉल्व कीजिए। अब इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, अब इसका क्या लेना पड़ेगा एलसीएम, तो एलसीएम लिए तो कितना आ गया दोस्तों सिक्स एक्स आ गया, एग्री करते हो, ये क्या आ गया सिक्स एक्स आ गया। तो नेचुरल है, एलसीएम लिए सिक्स एक्स आ गया और ये सिक्स के या सिक्स से सिक्स कट जाएगा तो एक्स या इस तरफ एक्स आ जाएगा, यहाँ पर एक्स है तो एक्स एक्स कट जाएगा तो यहाँ क्या आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। तो कितना आ गया दोस्तों सात बटा कितना आ गया दोस्तों चौबीस आ गया, है ना। अब आपने क्या करना है, इस चौबीस को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, इस सिक्स एक्स को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो। तो इसको मैं थोड़ा साफ सुथरा लिख देता हूँ कि चौबीस कितना आ गया एक्स प्लस कितना आ गया सिक्स अपॉन कितना आ गया और सेवन मल्टीप्लाई बाई कितना आ गया सिक्स एक्स आ गया। अब चौबीस इससे मल्टीप्लाई हो तो कितना बन गया चौबीस के एक्स, और चौबीस इससे मल्टीप्लाई हो गया तो कितना आ गया चौबीस, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ चौबीस दो बारह चौदह एक सौ चौदह मतलब एक सौ चौतालीस आ गए, और सेवन सिक्स जब फोर्टी टू कितना आ गया दोस्तों एक्स आ गया, है ना। अब ये फोर्टी टू एक्स का ये ट्वेंटी फोर एक्स का, तो एक्स वाला एक तरफ कर दो, बिना एक्स वाला एक तरफ कर दो, तो ये प्लस का तो उस तरफ आ जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों माइनस का माइनस के फोर्टी टू एक्स हो गए, तो ये प्लस का उस तरफ चला जाएगा माइनस के वन फोर्टी फोर हो गए। तो प्लस माइनस क्या होता है दोस्तों माइनस, तो बतालीस में से चौबीस के कितना बचते हैं तो आठ आ गया, तो यहाँ तीन अठारह आ गया और एक्स बड़ा क्या दोस्तों फोर्टी टू, तो माइनस आ गया, माइनस के आ गया और माइनस के फोर्टी फोर आ गया, माइनस से माइनस कटा तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों वन फोर्टी फोर अपॉन कितना आ गया अठारह, और इसको अठारह से काटा दोस्तों कितना आ गया दोस्तों अठारह, कितना आ गया अठारह अट्ठे कितना होता है दोस्तों एक सौ चौतालीस होते हैं। तो x की वैल्यू क्या आ गई दोस्तों आठ आ गई, मतलब क्या option B is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना है। मैं आशा करता हूं कि आपको ये समझ आएगा, आया होगा दोस्तों। या तो आप थोड़ा और स्मार्ट वर्क कर सकते थे, बाय ऑप्शन भी कर सकते थे। आपको पता है कि अगर सात बट्टा चौबीस मेरा सम है तो इसको मैं डायरेक्ट ही माइनस कर दूं किसके साथ, दूसरे नंबर के साथ। ये सम है रेसिप्रोकल, तो ये दो, ये फर्स्ट वाला का मतलब ये सम है ना, तो मैं फर्स्ट को ए, मतलब ए, जो सम है ये सम है दोस्तों दो संख्याओं का, ये फर्स्ट सम, ए, फर्स्ट मतलब फर्स्ट संख्या है। अगर मैं सम को फर्स्ट संख्या से माइनस करता हूँ तो नेचुरल दूसरी संख्या तो निकल के आएगी। तो बस ये क्वेश्चन आप डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते थे, सात बट्टा चौबीस माइनस एक बट्टा छः, इसका एलसीएम लेते तो कितना आता दोस्तों चौबीस, तो सात माइनस कितना आता चार, मतलब एलसीएम ले लेते सात बटा चार, एलसीएम जैसे आपको आता ही होगा लेने, सात में से चार के कितना बचते तीन, तीन बटा कितना आ गया चौबीस, और तीन से काटा कितना है दोस्तों एक बटा आठ, तो एक बटा आठ है तो वो संख्या क्या होगी दोस्तों आठ, तो मतलब क्या आ गया option B is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इतना सारा नहीं करना होता है, तो आपको थोड़ा दिमाग लगाना, थोड़ा आप स्मार्ट वर्क भी कर सकते हो कि सम दिया हुआ है, पहली संख्या दी हुई है, तो सम से अगर मैं पहली संख्या माइनस करूँगा तो मेरी तो दूसरी संख्या तो निकल के आएगी दोस्तों। तो आप थोड़ा स्मार्ट वर्क आपको करना है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है द स्क्वायर रूट, आपको इसका स्क्वायर रूट बताना है किसका दोस्तों स्क्वायर रूट है, वर्ग, वर्गमूल है ना। तो मैंने इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई हुई कि कैसे आप पता कर सकते हैं, तो चलो हो सके तो मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। वैसे शॉर्ट ट्रिक में करना हो तो चलो शॉर्ट तो छोड़ो, आप लंबे से करते हैं। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो पीछे से दो करो, दो करो, दो करो। अब देखो बोलो है, अब वन है तो वन है तो वन वन जा कितना होता है वन, तो ये कट गया। अब ये वन क्या हो गया दोस्तों डबल, तो कितना बन गया टू बन गया। तो नीचे से क्या आ गया दोस्तों फिफ्टी एट आ गया। अब यहाँ पर मैं क्या वैल्यू रखूँ, वन रखूंगा तो वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेंटी वन बनेगा, टू रखूंगा तो कितना, टू रखूंगा तो फोर्टी फोर बन जाएगा, थ्री रखूंगा तो कितना बन जाएगा थ्री से नाइन सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या रखूँ टू टू, तो टू टू जगह कितना था फोर्टी फोर, तो कितना आ गया दोस्तों फोर और ये वन, तो ऊपर से क्या उतर आ, आ जाएगा दोस्तों, ऊपर से आ जाएगा हमारा फाइव जीरो है ना, फाइव जीरो आ जाएगा। तो फाइव जीरो आ गया। अब इस बारह को डबल कर दिया तो कितना बनेगा, बारह बारह कितना होता है दोस्तों चौबीस, ये बारह को डबल कर दिया अब कितना आ गया चौबीस। अब यहाँ पर मैं क्या वैल्यू रखूँ, अगर मैं यहाँ पर चार रखता हूँ, चार से मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना बनता है सोलह एक सोलह, सोलह सत्रह एक आठ कितना है नौ सौ पचहत्तर, ये तो चौदह सौ है तो थोड़ा और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। आ, मैं छः तक जगाऊँ, छः से मल्टीप्लाई कितना आ गया छत्तीस, तीन कितना चौबीस, सताईस, दो बारह कितना आ गया चौदह, चौदह छहत्तर आ रहा दोस्तों। तो छः से किए मल्टीप्लाई ज़्यादा चला जा रहा है तो पाँच आ रहा है दोस्तों, है ना। तो आपने पाँच से मल्टीप्लाई करना है तो दो सौ पैंतालीस को पाँच से मल्टीप्लाई किया तो पैंतालीस, पाँच बाई पच्चीस, दो बीस, बाईस, दो दस कितना बारह, तो कितना आ गया दोस्तों बारह, यहाँ पर कितना आ गया पाँच, तो वन टू टू फाइव, तो माइनस किया तो कितना आ गया पाँच, तीन में से एक गया, यानी चार में से तो कितना आ गया दो आ गया, और यहाँ पर चार में से दो सौ, कितना आ गया दोस्तों दो सौ पच्चीस आ गया, और ऊपर से क्या आ गया दोस्तों 81 आ गया, तो ये बाईस हज़ार इतना बन गया। अब 125 को डबल करना पड़ेगा, 125 को डबल किए तो 25 डाले तो डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में 100 डाले कितना ढाई सौ, तो यहाँ पर कितना आ गया ढाई सौ। अब ढाई सौ में क्या वैल्यू रखूँ कि ये बनना चाहिए, तो ढाई सौ में मैं क्या वैल्यू, अब देखो वन आ रहा है या तो नाइन आएगा या तो वन आएगा, वो तो सामने दिख रहा है। अगर मैं वन रखूँगा और वन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये बन रहा है दोस्तों पच्चीस सौ एक ही बन रहा है, तो मतलब वो नाइन से ही मल्टीप्लाई होगा। अब ये नाइन से मल्टीप्लाई मत करने लग पड़ना आप, तो आपको पता है कि नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही बनेगा, तो मतलब क्या आ गया दोस्तों option C is the right answer. नहीं तो आप देख लो मल्टीप्लाई करके देख लो, नाइन से मल्टीप्लाई किया कितना फोर्टी फाइव, नाइन फाइव या फोर्टी फाइव, फोर नाइन टू या एटीन, एटीन में फोर डालेंगे तो ट्वेंटी टू, देखो पूरा प्रॉपर कट गया हमारा, नाइन नाइन एटी वन होता है, सॉरी सॉरी नाइन नाइन, तो ये हमारा क्या होगा दोस्तों प्रॉपर कट गया, और प्रॉपर कट गया तो मतलब ये किसका वर्गमूल है दोस्तों बारह एक हज़ार मतलब one thousand two hundred fifty nine का गया दोस्तों ये वर्गमूल है। तो ये देखो नाइन से नहीं कि आपने एक, एक वाला कंफर्म कर लिया ना, तो एक वाला नहीं है तो नेचुरल आंसर क्या होगा हमारा नाइन वाला ही होगा, तो option C is the right answer. समझ आएगी नहीं है तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि if eight man can do a piece of the work in fifteen days and then how many days will be the twenty man do the same work. मतलब आप समय और कार्य का क्वेश्चन है तो मुझे क्या याद रखना, मुझे तो याद रखना कि समय कभी भी क्षमता के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता, कार्य निकल के आता। मतलब टाइम कभी भी एब्सेंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता, वर्क निकल के आता है ना। समझ आया कि नहीं आया। अब देखो एट मैन मतलब मैन की ही बात हो रही है, तो एक मैन की एब्सेंसी कितनी ले लो दोस्तों, एक ले लो। जब मैन की बात हो रही है और मैन के बारे में पूछा जा रहा है तो एक एब्सेंसी एक ले लो। अब स्टार्टिंग में बोला एट मैन किसी कार्य को पंद्रह दिन में कर लेते, तो मैं लिख देता हूँ भाई पंद्रह दिन में कर लेते हैं, तो क्षमता कितनी आ जाएगी दोस्तों, तो एक मैन की एक है तो आठ मैन की कितना आएगी आठ, तो कार्य कितना हो जाएगा पंद्रह आठ कितना होता है दोस्तों एक सौ बीस, तो कार्य हो गया एक सौ बीस। बोले उसी कार्य को करने के लिए कितना समय लगेगा अगर कितने आदमी आ जाए बीस मैन, और बीस मैन आ गए तो क्षमता कितना आएगी दोस्तों बीस, तो कितना समय में वो कार्य कर देंगे, तो एक सौ बीस बटा कितना आ गया बीस, जीरो से जीरो काटा, दो से काटा कितना छः, तो कितने दिन में कर देंगे छः दिन में कर देंगे। और यहाँ पर कोई ऑप्शन में नहीं है तो हमारा आंसर क्या आएगा option D is the right answer, none of this, इनमें से कोई भी आंसर नहीं है, पर हमारा आंसर क्या है दोस्तों सिक्स है। समझ आया कि नहीं है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if the triangle, कोई ट्रायंगल है जिसमें एक एंगल कितने का दोस्तों थर्टी डिग्री का है और एक एंगल कितने का दोस्तों एक सौ पाँच डिग्री का, तो हमसे पूछ रहा है कि थर्ड एंगल क्या होगा। तो बड़ा ही आसान सवाल है दोस्तों, तो याद रखना कभी भी आपसे ट्रायंगल त्रिभुज बोल दिया हो तो त्रिभुज का जो ट्रायंगल होता है उसका जो सम होता है एंगल का वो हमेशा वन एटी डिग्री होता है। समझ आया कि नहीं आया? अगर ये थर्टी डिग्री एक है और एक सौ पाँच डिग्री एक है तो हमारे से पूछ रहा है कि थर्ड क्या होगा, परंतु मुझे पता है इनका सम कितना होता है वन एटी होता है, इन दोनों को प्लस किया तो एक सौ बन रहे हैं। तो 135 में मैं क्या प्लस करूं कि 180 बन जाए, तो 180 में से 135 गए तो कितना बचता है दोस्तों 5, सात में से 45, तो 45 में ऐड ऑन करूंगा तो 80 बन जाएंगे। तो मतलब तीसरा जो एंगल होगा वो 45 डिग्री का होगा, मतलब option A is the right answer. समझ आया कि नहीं? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा था। 14 क्वेश्चन सीधा सीधा आसान सा सवाल है दोस्तों। 700 का 20% निकालना था, ज़्यादा ऑफ बोला, ऑफ का मतलब होता है का, का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, बस 700 का का मतलब मल्टीप्लाई 20 परसेंटेज अड़तीस सौ का आता है दोस्तों। नीचे देखो जीरो से जीरो काटा, सेवन से मल्टीप्लाई कितना वन फोर्टी। बड़ा ही आसान सवाल था दोस्तों। Option C is the right answer. समझ आया कि नहीं? क्योंकि army gd का पेपर है, 15 क्वेश्चन में से 3-4 क्वेश्चन ही होंगे टफ से ऐसे देगा, वो भी बड़े इजी टेंथ लेवल के होंगे, बिल्कुल इजी लेवल के होंगे दोस्तों। तो आपको सिर्फ आपको जीके अच्छा करना है, आपको साइंस अच्छी करनी है, तो बस थोड़ा सा MATH अच्छा करना है और आपने अपनी सिलेक्शन पक्का करनी है। अभी देखते हैं आज के दिन का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि A can do a piece of the work in 24 days। और मैं आपको बताना चाहूँगा, आप ये मत लेके चलिए कि अब मुझे 15 के 15 क्वेश्चन ही करने MATH के। आपने ऐसे लेके चलना है कि अगर मुझे army gd का पेपर क्रैक करना है तो मेरे जो जीके है 15 जीके का क्वेश्चन आते हैं, वहाँ से अगर मेरे 10 या 12 क्वेश्चन बन जाते हैं तो ठीक है, 2-3 नहीं भी आते हैं या 10 क्वेश्चन भी बन जाते हैं। साइंस है, साइंस के तो मैं तो बोलता हूँ 15 के 15 बन जाते हैं साइंस के, क्योंकि वो वही पढ़े के आते हैं, कोई साइंस का क्वेश्चन कोई बाहर से तो आएगा नहीं। तो साइंस के मतलब मान लो साइंस के 12 क्वेश्चन आ गए तो आपके बन गए बाईस, 22 क्वेश्चन सही हो गए। रीजनिंग के 5 क्वेश्चन बड़े ईजी होते हैं दोस्तों, 27 बन के है ना, क्लियर हो गए। चलो 3 ठीक हुए तो 25 लेके चलते हैं, 25 हो गए। MATH की ये नहीं कि MATH के आपको पूरे 15 का, MATH के भी अगर आप 10 या 9 क्वेश्चन करते, मान लीजिए आपने 10 क्वेश्चन तो पैंतीस, 35 क्वेश्चन हो गए, 35 दूनी कितना होते हैं दोस्तों 70, 70 नंबर हो गए। अगर किसी के मेडि मतलब किसी के फिजिकल में 88 मार्क्स भी आए होंगे, मतलब 88 मार्क्स भी तो 70 जोड़ो तो 150 के ऊपर जा रही है दोस्तों मेरिट लिस्ट, इतनी तो जाएगी नहीं। तो मतलब सिलेक्शन कहाँ से होती है, 145 140 बन जाए तो आपकी सिलेक्शन पक्का ही हो जाती है दोस्तों। जिसके 70 भी आया, अगर वो 35 क्वेश्चन भी करेगा तो 70 70 140 तो ऐसे पहुंच गया ना, एक डेढ़ सौ तक। आपको बस इतना रखना कि आपके जो मार्क्स है टोटल करके पूरे 150 से ऊपर हो जाने चाहिए। वैसे पहले तो आपका रिटर्न देखेंगे, रिटर्न में आपने सारे क्वेश्चन कर लिए तो आपकी सिलेक्शन फिर क्या हो जाएगी दोस्तों, पक्का ही हो जाएगी। अब देखते हैं आज के दिन का लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, A can do a piece of work in 24 days, B is 60% more efficient to A and the A, B, B takes to so same work होता है, बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। और समय और कार्य का क्वेश्चन तो मुझे क्या याद रखना है, मुझे तो याद रखना है कि समय कभी भी क्षमता के साथ मिलती है तो हमेशा क्या निकल के आता है, कार्य निकल के आता है ना। अब मुझे जो जानकारी दी वो जानकारी ए किसी कार्य को 24 दिन में करता है, मैंने लिख दिया 24। अब मुझे ना एक साथ में जानकारी दी कि ए की जो क्षमता है, सॉरी बी की जो क्षमता है, बी की जो क्षमता है, बी की क्षमता ए से साठ परसेंट ज़्यादा है। तो मुझे बताओ कि ए की जो परसेंटेज होगी वो कितनी होगी, क्षमता सौ परसेंट होगी, तो बी की कितनी हो जाएगी दोस्तों, साठ परसेंट बढ़ गई है तो एक सौ साठ परसेंट होगी। तो बस इसकी रेशियो बना लो। देखो इसकी रेशियो बनाई तो जीरो से जीरो काटा, दो से काटा आठ, दो से काटा कितना पाँच, तो मतलब ए की जो क्षमता होगी वो कितनी होगी दोस्तों, ए क्षमता मतलब एक दिन का कार्य है, तो ए की जो क्षमता है वो पाँच है, बी की क्षमता कितनी आठ है, तो ए की जो क्षमता है वो पाँच है, मैं लिख देता हूँ भाई पाँच है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो बीस दो दस कितना आ गया एक सौ बीस, तो कार्य कितना हो गया दोस्तों एक सौ बीस, मैंने लिख दिया भाई एक सौ बीस। बोले बी अकेला कितने समय में करेगा, तो बी अकेला जब करने जाएगा तो बी की क्षमता लिखनी पड़ेगी, तो बी की क्षमता कितनी है दोस्तों आठ है, बस समय आ गया, बड़ा ही आसान सवाल है दोस्तों। तो एक सौ बीस बटा कितना आ गया आठ, आठ से काटा कितना आया दोस्तों हमारा पंद्रह आ गया, मतलब option C is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इतना ही आसान ये दोस्तों ये भी आ, सवाल था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना, ताकि आने वाले नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें। जय माता दी।